प्रभु दर्शन में आपका स्वागत है। आत्मा से परमात्मा की ओर की इस कड़ी में जुड़ने के लिए धन्यवाद। आत्मा से परमात्मा की ओर की इस कड़ी में हम गीता में दिए हुए कुछ उपदेशों का अध्ययन करेंगे, जिनको अपनाकर मानव जीवन को सफल बनाया जा सकता है। भक्तों, गीता के आदर्शों पर चलकर मनुष्य न केवल खुद का कल्याण कर सकता है, बल्कि वह संपूर्ण मानव जाति का कल्याण कर सकता है। तो चलिए हम आज की इस कड़ी को आरंभ करते हैं। shreemad bhagwat geeta न केवल धर्म का उपदेश देती है, बल्कि जीवन जीने की कला भी सिखाती है। वर्तमान जीवन में यदि मनुष्य गीता में बताए हुए ज्ञान की तरह आचरण करता है तो वह उन्नति की ओर अवश्य ही अग्रसर हो सकता है, उसे उन्नति की अवश्य ही प्राप्ति होगी। चलिए हम गीता के कुछ उपदेशों का अध्ययन कर लेते हैं। तो गीता के कुछ उपदेश जिनका अध्ययन करके हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं, उनमें हमारा पहला जो Geeta Ka Updesh है वो कहते हैं श्री कृष्ण कि क्रोध पर नियंत्रण। कहते हैं श्री कृष्ण गीता में कि गीता में कहते हैं कि क्रोध से भ्रम पैदा होता है, भ्रम से बुद्धि भ्रष्ट होती है, और जब बुद्धि भ्रष्ट होती है तब तर्क नष्ट हो जाता है, और जब तर्क नष्ट हो जाता है तो व्यक्ति का पतन वहीं शुरू हो जाता है। इस प्रकार से व्यक्ति को क्रोध पर क्रोध पर नियंत्रण करना बहुत ही आवश्यक है। दूसरा कहते हैं वो कि नज़रिया में बदलाव, यानी कि जो व्यक्ति ज्ञानी है, ज्ञान और कर्म को एक ही रूप में देखता है, उसी का नज़रिया सही है। इससे वह इच्छित फल की प्राप्ति कर सकता है और अपने जीवन में आगे बढ़ सकता है। फिर कहते हैं श्री कृष्ण अर्जुन से कि मन पर नियंत्रण रखना अति आवश्यक है। मन पर नियंत्रण करना बेहद आवश्यक है। जो व्यक्ति मन पर नियंत्रण नहीं कर पाते, उनका मन उनके लिए शत्रु की तरह कार्य करता है। इस प्रकार से मनुष्य को अपने मन पर नियंत्रण रखना बहुत ही आवश्यक है। अगली बात श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से कि हे अर्जुन, मनुष्य को आत्ममंथन करना बहुत जरूरी है। व्यक्ति को आत्ममंथन हमेशा करते रहना चाहिए। आत्मज्ञान की तलवार से व्यक्ति अपने अंदर के अज्ञान को काट सकता है, जिससे उसे उत्कर्ष की प्राप्ति हो सकती है। सोच से चरित्र निर्माण। श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, मनुष्य जिस तरह की सोच रखता है वैसे ही वह आचरण करता है। अपने अंदर के विश्वास को जगाकर मनुष्य सोच में परिवर्तन ला सकता है, जो उसके लिए कल्याणकारी हो सकता है। कर्म के फल को लेकर श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, मनुष्य जैसा कर्म करता है उसे उसके अनुरूप ही फल की प्राप्ति होती है। इसलिए सत्कर्मों को महत्व देना चाहिए और जीवन में अग्रसर होना चाहिए। फिर श्री कृष्ण बताते हैं अर्जुन को कि मन को आप कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। कहते हैं हे अर्जुन, मन चंचल होता है, वह इधर उधर भटकता रहता है, लेकिन अशांत मन को अभ्यास के वश में अभ्यास से वश में किया जा सकता है। अभ्यास करके हम अपने मन को अपने वश में कर सकते हैं और अपनी इंद्रियों पर काबू पा सकते हैं। इस प्रकार से श्री कृष्ण कहते हैं कि इन उपदेशों का पालन करके किस प्रकार से सफलता प्राप्त की जा सकती है। कहते हैं श्री कृष्ण, हे अर्जुन, मनुष्य जो चाहे वह प्राप्त कर सकता है। यदि वह विश्वास के साथ इच्छित वस्तु पर लगातार चिंतन करे तो वह उसे सफलता जरूर मिलेगी, जरूर कामयाबी मिलेगी। उसके बाद कहते हैं श्री कृष्ण की, हे अर्जुन, तनाव से मुक्ति बहुत ही आवश्यक है एक सफल जीवन के लिए। कहते हैं प्रकृति के विपरीत कर्म करने से मनुष्य तनाव युक्त हो जाता है। यही तनाव मनुष्य के विनाश का कारण बनता है। केवल धर्म और कर्म के मार्ग पर चलकर ही इस तनाव से मुक्ति मिल सकती है। इस पर कृष्ण कहते हैं कि किस प्रकार से कार्य करके मनुष्य जीवन में सफल हो सकता है। श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, वो बुद्धिमान व्यक्ति कार्य में निष्क्रियता और निष्क्रियता ही केवल देखता है। यही उत्तम रूप से कार्य करने का साधन है। निष्क्रियता पर वह ध्यान करके अपने कार्य में निरंतर प्रयास करते रहता है, जिसके चलते उसे सफलता अवश्य मिलती है। भक्तों, इन उपदेशों को आप भी अपने जीवन में अपनाइए और अपने जीवन को सफल बनाइए। अपने जीवन को ही नहीं वरन समस्त मानव जाति के कल्याण के लिए कार्य करिए। उम्मीद करता हूँ आज का उपदेश आपको पसंद आया होगा। तो धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए तर्क के साथ। तब तक के लिए आपको आत्मा से परमात्मा की ओर जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।